नमस्कार आप देख रहे हैं जगदूत न्यूज जगदूत न्यूज हिंदी राष्टे समाचार में मैं पिके ठाकुर आप सभी का स्वागत करता हूँ खगरिया जी लेके गोगरी अनुमंडल के जमालपूर में स्वस्तीम होस्पीटल में सुरू की गई ओपीडी शेवाएं देखिए गिता कुमार की एक रिपोर्ट कोरोना वाइरस के फेलेने के दसके दहसत के बीच स्वस्तीम होस्पीटल एंड अस्टोन क्लेनिक जमालपूर गोगरी में ओपीडी शेवाएं शुरू की गई है होस्पीटल के डॉक्टर संजे कुमार सहरजन, डॉक्टर ट्विंकल कुमारी, डॉक्टर एक के नवीन, डॉक्टर नागमनी नंदन, एवं राजिस कुमार यादम ने कहा कोरोना वाइरस से डड़े नहीं बलकी मुकाबला करे हाथ साबुन से दोए, मास्क लगा कर चले, भीर भार वाले इस्थान से बचे, समाज दूरी का पालन करे यत्र तत्र ना थुके, किसी भी प्रकार का सारी कर्ष्ट होतो, अपने अनुसार कोई दबाई का सेवर ना करे तुनत किसी डाक्टर से प्रामर्स ले, आपके दौरा की गई साब्धान ही करोना शंकर्मन से बचा गए याद रखे कि इस संकर्मन बिमारी से सिर्फ आप ही नहीं, बलकी आपकी नास समझी और लापारवाहे से आपके पडिवार के अन्ने सदस्वों में भी ये वाइरस फैल सकता है जिसके कारण समाज में गाउं में हजारों लोग इस चंकर्मन के शिकार होंगे इसलिए आप निस्चित रुप से साब्धान रहे एवं सरकारी नियमों का पालन करे और वाइरस को फैलने से रोकने के लिए सरकार परसासन, समाज इवं देश की मदद करे जो भी मरीज हमारे यहां आ रहे हैं, सबों को पूर्णता सेनेटाइज करने के बाद ही होस्पिटल परिसर में इनक आया जाता है हमारे होस्पिटल के डॉक्टर, एस्टाफ जितने भी हैं, वो सारी पूरी सुरक्षा के ताद अपनी सुरक्षा देखते हुए होस्पिटल को पूरा सेनेटाइज करने के बाद ही मरीज को हम अपने होस्पिटल के अंदर इनक आते हैं, बजाक्ते उसको हम लोग पहले साजून चे हाँ धुलबाते हैं, सेनेटाइज करते हैं, गलस मास्क देने के बाद ही उसको डॉक्टर के चंबर में इनक आया जाता हम सबंसे निवदन करते हैं कि जो बेवस्था हम दे रहे हैं उसमें आप लोग भी सहयोग करें ताकि हम क्रोना वाइरस से इसके महामालिस हम लोग लर सकें और जीत हासिल कर सकें धन्यवाद स्वास्तिम होपीटल जमालतुर गोबली खगरिया खबरों के साथ बने रहने के लिए धन्यवाद अगर आप चाहते हैं कि जग्दूत नीज की सभी खबरें सबसे पहले आप तक होंगे लाग बटन दवाकर चैनल को सक्स्क्राइब करें और घंटा को दवाना ना भूदें आप हमें फेस्बूक पर भी खोलो कर सकते हैं